अबसकार परते खवर के साथ मैं करुन विहार इकाली में विहार इस वीडियो के साथ लगातार जूरे है तो जूरते रहे हैं आपको मिलाते इस वीडियो के साथ ये जो लग प्यार हो गया है आलू और आलू लगाने वाले से मिलते हैं इस वीडियो के साथ अब लगातार बन का है आनिकी देर हां 24 इंच और आप जो है अलो लगा रहा है और कितना दूरी पर दे रहा है आपको इस वीडियो के साथ देखाती है और आप लोग वीडियो के साथ जूरे हां जूरते रहें और यह आलो का दूरी जो है च्छे अमोरी है छे इंच है और अगर ननढा भी जाए तो तीन इंचीप पर भी दिया जा सकता है इसलिए ननढा भीज को थोड़ा दूरी कम पर दिया ज़ता है कि ताकि उसमें बीज सतडिक रहेंगा और गाश अधिक होगा तो बीच जाद अधिक होने के काड़न से और पैतावार अधिक होगा और किसम लोगों को फैदा होगा देखक बित्ता पकर देजेगा आलू को दूरी तो मन्त लिए एक आलू में चार-पॉंच आलू निकलेगा तो दूरी दूरी और आप देख रहें वीटो के साथ आलू का दूरी कितना है और लग कर त्यार हो गया है लगवाग एक भुगा से पार लग गया है और किसान लोग खेती वारी में सबसे ज़्यादा ध्याओन देते हैं क्योंकि खेती बारी ही मुख फसल है किसोन का और इसलिए कि खेती बारी करने से किसोन को पैसा ओते हैं उनसे क्यों कि अर्म कुदाल चलोने वाले मजदूर का मजदूरी है 300 रुपया और 1500 रुपया है अलू गिरोने वाला जो धाले में डाल रहा है इस देफ्रेंज विडियो के साथ यह लरके सब को मिल रहा है 1500 रुपया कि दर से और एक एक जन जो है दो कठा लगा देते हैं दिन भर में ऐडिए इस वीडियो के साथ मिलते हैं किसों से किसों से मिलते हैं एक बिगा में कितना खर्च होते हैं और उसके बाद आपको ब्हुर सारा बिर 화ak Thi den और किसान जी आप कितना बुए है कि बारे कथा है बारे कथा हम कितना बोड़ी खपत हो गया है बीज और किमत कितना बीज का या है खड़ीद का खड़ी दिरेट बीज का या है 2400 फाइकेट तो ये 50 के अजा बीक रियट में तो अधिक मूल पर आप खड़ी दे और उपजा होने के बाद अगर रियट सही मिले तो किसा लोग कैसा फैदा होगा अजा आलो कितना दाम पर पिकना चाहिए जो कि किसो लोगों को कोई तरकिन घाटा ना हो लगे है सुद्ज है और किती जनकार ही लिए इस वीडियो के साथ ख़ боль के साथ और इसी तर जूती और आपसे ख़बर के साथ और अगले वीडियो के साथ ईसी तरह मिलाते है रहेंगे जहेंच वहराद नमसकार प्रते ख़बर के साथ मैं और गर झाल झाल